दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको कक्षा 10 गणित के कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट बहुविकल्पीय प्रश्नों को बताने वाला हूँ, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट objective question जो कि 2023 के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए आज के इस क्वेश्चन को देखते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर एक है, ठीक है। तो इसमें देखिए क्या कह रहा है कि एक परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार सदैव होता है, ठीक है। तो ऑप्शन दिया गया है अशांत होता है कि शांत होता है या फिर उपयुक्त दोनों, फिर या फिर इनमें से कोई नहीं। तो परिमेय संख्या परिमेय संख्या हमेशा पी अपान क्यू के रूप में होता है, ठीक है, भिन्न के रूप में होता है। तो जैसे आठ बटे में पाँच, ये क्या है, ये इस समय एक परिमेय संख्या है, ठीक है। तो इसमें आप शांत, अशांत और शांत ये क्या होता है, तो आपको हमेशा याद होना चाहिए कि किसी भी संख्या मान लीजिए पाँच में अगर हम दो से अगर इसमें भाग करते हैं, ठीक है, तो ये कितना आएगा, अपन टू पॉइंट फाइव आएगा। तो मतलब कि दो से अगर भाग करेंगे तो ये पाँच बटा दो ये एक शांत परिमेय संख्या है, ठीक है। और वही अगर मान लीजिए आठ है और इसमें पाँच से हम कर रहे हैं, ठीक है, तो ये इसमें क्या है, ये भी आपका एक शांत है, ठीक है। तो हमेशा याद रखिएगा कि दो और पाँच के अलावा, ठीक है, किसी भी अगर अन्य संख्या से आप किसी भी संख्या में भाग करते हैं तो वो क्या होगा, वो आपका अशांत होगा। जैसे कि मान लीजिए अगर यहाँ पर लिखा है सत्ताईस और इसमें आप सात से कर रहे हैं तो ये सात क्या है, पाँच और दो से अलग है ना, तो इसलिए ये क्या है, ये भिन्न आपका पी अपन क्यू के रूप में है, मतलब ये परिमेय तो है लेकिन ये अशांत है, ठीक है। तो अशांत परिमेय का अगर जो संख्या है वो अगर अशांत है तो उसका दशमलव प्रसार अशांत होगा, अगर परिमेय संख्या शांत है तो उसका दशमलव प्रसार शांत होगा, ठीक है। तो इसलिए जो परिमेय संख्या का दशमलव प्रसार है वो अशांत और शांत दोनों हो सकता है, तो इसलिए आपका सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। ये चीज़ हो गया। अब आगे देखिए, अब यहाँ पर आपका दूसरा नंबर क्वेश्चन है, तो इसमें कह रहा है कि शून्येतर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है। शून्येतर मतलब क्या है, जैसे कि शून्य, ठीक है, शून्य एक शून्येतर परिमेय संख्या है। तो अगर मान लीजिए जीरो यहाँ पर है, ठीक है, जीरो का गुणा अपरिमेय संख्या मतलब अपरिमेय कुछ भी ले सकते हैं, रूट दो एक अपरिमेय, ठीक है। तो जीरो का गुणा किसी भी संख्या के साथ करेंगे तो आपका आंसर आएगा जीरो, ठीक है। और जीरो क्या है, ये चीज़, ये वाला क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकता है कि जीरो क्या है, परिमेय है कि अपरिमेय है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि जीरो एक परिमेय संख्या है, ठीक है। तो इसमें क्या है कि शून्योत्तर परिमेय संख्या और एक अपरिमेय संख्या का गुणनफल होता है, तो आप हमेशा याद रखिएगा कि वो जीरो ही आएगा और जीरो एक परिमेय होता है, इसलिए बी नंबर से हो जाएगा, सदैव परिमेय संख्या होता है, ठीक है। अब इसके बाद से तीसरा देखिए, इसमें कह रहा है कि रेखाओं x बराबर में यहाँ पर जीरो और two x plus three y बराबर बारह का प्रतिच्छेद बिंदु क्या है। तो ये वाला आपका कितना निर्देशांक ज्यामिति से क्वेश्चन पूछा गया है। तो निर्देशांक ज्यामिति में कैसे होता है, ये आपका एक लाइन इस तरीके से दो लाइन दिया होता है, ठीक है। बीच वाला आपका मूल बिंदु होता है जिसको हम जीरो मानते हैं, और उसके बाद से ये आपका वाई अक्ष होता है और ये आपका वाई डैश है और ये आपका एक्स अक्ष और ये आपका एक्स डैश, ठीक है। इधर जाते हैं तो सब प्लस में होता है, अब इधर जाते हैं तो एक्स अक्ष पे सब माइनस में होता है। अब ऊपर जाते हैं तो ये आपका प्लस में होता है और नीचे जाते हैं तो सब माइनस में होता है, ठीक है। ये चीज़ हो गया। तो यहाँ पर देखिए इसमें क्या कह रहा है कि x बराबर जीरो, तो इसी में हम x बराबर जीरो पुट कर देते हैं। यहाँ पर देखिए तो दो, यहाँ पर हम x के स्थान पर जीरो पुट कर देंगे प्लस में तीन वाई बराबर में बारह है तो यहाँ पर बारह, तो ये तो पूरा जीरो हो गया। अब इस तीन को हम इधर भाग कर देंगे तो y बराबर में बारह भागे तीन, तो इससे हम काट देंगे तो y बराबर में आपका चार आ जाएगा। ठीक है, y पर हमें क्या लेना है चार, ठीक है, वो भी प्लस में, क्योंकि ये माइन प्लस में आया ना, तो यहाँ पर ये मतलब कि इस पर हम लेंगे। तो शुरुआत कहाँ से होगा, शुरुआत यहाँ जीरो से होगा, तो इसका क्या हो जाएगा जीरो पहले लिखेंगे, ठीक है, जहाँ शुरुआत होता है वो पहले लिखा जाता है, और कहाँ पर ख़त्म होगा चार पर, मतलब इसी अक्ष पर चार पर ख़त्म हो जाएगा, तो कॉमा चार। तो ये वाला कहाँ पर है इसमें, तो जीरो चार, ये बी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। अब इसी तरीके से ये आपका देखिए वह सबसे बड़ी संख्या जो सत्तर और एक सौ पच्चीस को विभाजित करने पर क्रमशः शेषफल पाँच और आठ है, ठीक है। तो इसमें से हमें आपको क्या करना है, भाग करके देखना है। तो अगर हम तेरह से अगर सत्तर में भाग करें, तेरह भागे सत्तर, ठीक है, तेरह पचे पैंसठ, तो इसमें शेषफल क्या है पाँच आ गया ना, तो इसमें क्या भी रहा है कि पाँच आना चाहिए। अब तेरह से ही एक सौ पच्चीस में करिए, तो तेरह से हम करेंगे एक सौ पच्चीस में, ठीक है, तो तेरह नमा एक सौ सत्रह, ठीक है, नौ बार में, तो आपका हो जाएगा एक सौ सत्रह। तो इसमें से कितना बचेगा आपका आठ ही बचेगा, ठीक है, मतलब कि ये हमारा तेरह सही है, ठीक है, क्योंकि तेरह से जब हम इसमें भाग कर रहे हैं तो हमारा शेषफल पाँच और आठ बच जा रहा है, ठीक है, चौथा सही है, चौथा का ए सही है। अब इसके बाद से देखिए अगला में समीकरण टू एक्स प्लस में ए वाई बराबर में एक और थ्री एक्स माइनस में पाँच वाई बराबर में सात का कोई हल नहीं होगा, ए का मान होगा, ठीक है। तो देखिए कोई हल नहीं होगा, इसके लिए कंडीशन क्या होता है, कंडीशन होता है ए वन इसके लिए कंडीशन होता है ए वन बटा में ए टू और बराबर में बी वन बटे में बी टू और सी वन बटे में सी टू, ठीक है, ये आपके बुक में ही है। तो कहता है कि ये दोनों और ये दोनों आपस में बराबर होना चाहिए, लेकिन अगर ये वाला बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है, तब जाके इसका कोई हल नहीं होगा, ठीक है। आपकी किताब से ही है, कहीं बाहर से नहीं दिया हुआ है। तो इसमें देखिए अब ये वाला समीकरण है और ये वाला समीकरण है, तो ये आपका ए वन बी वन और ये आपका सी वन है, ठीक है, ये आपका ए टू बी टू और ये सी टू है, ठीक। तो ए वन है यहाँ पे, तो ए वन के नीचे ए वन के जगह पे हम क्या करेंगे, इसके जगह पे दो रख देंगे, दो हमने रख दिया, ठीक। ए टू के स्थान पर तीन रखेंगे तो यहाँ पर हमने तीन रख दिया। अब इसको वैसे बराबर लगाएंगे, बी वन मतलब ए, तो ए और बी टू मतलब कि माइनस का पाँच, ठीक है, माइनस का पाँच, और उसके बाद से C two, C one, C one, तो सी वन में आपका इसको हम इधर ले जाएंगे तो कितना हो जाएगा, माइनस का एक हो जाएगा। अब इसको हम इधर लाएंगे तो माइनस का सात हो जाएगा, तो बट्टे में माइनस का सात, ठीक है, ये चीज़ पूछ रहा है। तो हमारा कंडीशन क्या होता है कि ये वाला और ये वाला आपस में बराबर होना चाहिए, ठीक, और ये वाला अलग होना चाहिए। तो हम देख रहे हैं यही तो हमारा इसमें बराबर नहीं है, तो इसमें से कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इसमें देखिए अगर हम क्या कर दें, देखिए अगर हम इसको रखते हैं, ठीक है, ये वाला अगर हम रखते हैं तो, तो बारी बारी से रख के आप देख लीजिएगा। पहले इसको हम रखेंगे ए के स्थान पर माइनस का हम दस रखेंगे, ठीक है, और इसके स्थान पर ये माइनस का तीन इसके स्थान पर रखेंगे, ठीक है, तो माइनस का पाँच पहले से ही है तो माइनस का पाँच और उसके बाद से गुणे तीन, तो कितना हो जाएगा ये आपका, तो माइनस तो पहले तो ये कट जाएगा, तो हो जाएगा दस बटे में पाँच तीन पंद्रह, ठीक। अब पाँच से काटेंगे तो पाँच दूना दस और पाँच तीन पंद्रह। अब देखिए हमने काटा तो क्या हुआ, ये आपका दो बटा तीन आ गया, तो दो बटा तीन यहाँ भी है और यहाँ भी आ गया दो बटा तीन, और ये वाला बराबर नहीं है, ठीक। तो बस अब यही वाला कंडीशन हमें चाहिए, ये दोनों आपस में बराबर होना चाहिए, तीसरा बराबर नहीं होना चाहिए, तो ये वाला आपका आ जा रहा है, ठीक है। तो इस हिसाब से ये सी नंबर सही हो गया, ठीक है। इसी तरीके से आपको करना है। अब इसके बाद से देखिए यहाँ पर ये वाला, तो ए ओ बी सी आयत एक आयत है जिसके तीन शीर्ष ए और उसके बाद से जीरो तीन और उसके बाद से देखिए ये वाला जीरो तीन, तो देखिए इसमें आपका एक चीज़ गलत है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर भी जीरो रहेगा, आपके क्वेश्चन में ही गलत दिया हुआ है, ठीक है। तो ये वाला जीरो रहेगा, उसके बाद से जीरो पाँच ये वाला है, ठीक है। तो इसमें हमें इसका विकर्ण, तो विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, पहले तो एक आयत बना लेते हैं, ठीक है, ये हमने एक आयत बना लिया, तो ए और ओ बी सी, तो ओ बी और सी ये है, ठीक है। तो यहाँ पर हमने एक विकर्ण बना दिया, ठीक है। तो यहाँ पर ये विकर्ण हो गया, तो ए का मान यहाँ पर ये जीरो तीन दिया हुआ है और ओ का मान यहाँ पर ये तो जीरो जीरो है, लिखने की जरूरत नहीं है, और उसके बाद से बी का मान यहाँ पर जीरो और पाँच दिया हुआ है, ठीक है, ये चीज़ दिया हुआ है। तो विकर्ण का फॉर्मूला क्या होता है, ए बी, ए बी विकर्ण है ना, तो बराबर में आपका कितना हो जाएगा, रूट में ए स्क्वायर और उसमें प्लस में बी स्क्वायर। तो ए बी का मान यहाँ पर दिया ही हुआ है, तो जीरो तीन, तो जीरो को छोड़ दीजिए, केवल तीन लीजिए तो नौ हो जाएगा, और प्लस में पाँच पच्चीस, ठीक है, तो पच्चीस और नौ आपका रूट में ही हो जाएगा चौंतीस, तो ये आपका सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए, अब देखिए यहाँ पर आपका सातवां नंबर, ठीक है, तो इसमें कह रहा है कि द्विघात समीकरण two x square minus four x plus में थ्री बराबर जीरो के बारे में निम्न कथनों में पर विचार कीजिए, ठीक है। तो पहला कथन दिया हुआ है कि दिए गए समीकरण का विभेदक शून्य से कम है, विभेदक कर रहे हैं तो इसका हम विभेदक निकाल लेते हैं, ठीक है। तो विभेदक का फॉर्मूला था डी बराबर में बी स्क्वायर माइनस में फोर ए सी, ये फॉर्मूला होता है, ठीक है। तो इस पर मान रखते हैं, तो ए ये होता है, बी ये होता है, सी ये होता है, ठीक है। तो बी के स्थान पर मान रखते हैं तो माइनस चार है, तो माइनस चार का स्क्वायर कर देंगे, माइनस में फोर ए सी है, चार गुणे ए, ए के स्थान पर दो है, सी के स्थान पर तीन है, तो दो गुणे तीन कर देंगे, तो ये आपका चार चौका सोलह हो जाएगा, माइनस का चार दूना आठ तरीका चौबीस, घटाएंगे तो माइनस का आपका आठ आएगा, ठीक है। तो माइनस आठ क्या है, जीरो से भी कम है, ठीक है, है ना। तो इसमें देखिए, इसमें कहेंगे दिए गए समीकरण का विभेदक शून्य से कम है, तो ये तो पहला वाला फॉलो करेगा, ठीक है, ये चीज़ हो गया। उसके बाद से समीकरण का कोई मूल वास्तविक नहीं है, तो ये चीज़ आपके बुक में भी दिया हुआ है कि जब ये इसका जो डी का जो मान है जीरो से कम होगा तब हम कहेंगे कि समीकरण का कोई मूल वास्तविक नहीं है। ये आपके बुक में दिया हुआ है, ठीक है, अलग से मैं नहीं बता रहा हूँ। तो इसलिए ये वाला एक और दो, तो यहाँ पर हमें बताना है, तो ए नंबर इसका सही हो जाएगा, ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गया। अब इसके बाद से आठवां देखिए, अब इसमें आपका दिया हुआ है कि यदि समीकरण x का स्क्वायर के एक्स माइनस का चार पाँच बटे में चार बराबर जीरो, एक मूल का एक मूल एक बटा दो है तो k का मान बताइए। तो आपको एक चीज़ मैं आपको बता दूं, अगर मूल कह रहा है, ठीक है, कहीं पर भी अगर मूल कह रहा है तो समझ जाइएगा कि ये वाला जो वैल्यू है वो x का मान है, ठीक है। तो इसमें देखिए x बराबर में एक बटा दो ये चीज़ इसमें दिया हुआ है, तो हम क्या करेंगे, इस मान को उठा करके इसमें हम पुट कर देंगे। तो यहाँ पर पुट करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटा दो और घात लगाए तो हम घात भी लगा देंगे, प्लस में k है तो यहाँ पर हम k लगाएंगे और x के स्थान पर एक बटा दो हम पुट कर देंगे बराबर में, इसको हम बराबर के इधर लेकर चले जाएंगे, ठीक है। तो माइनस में तो प्लस में हो जाएगा, तो प्लस में पाँच बटे में चार हो जाएगा। अब ये कितना हो जाएगा, एक बटे में चार हो जाएगा, प्लस में के और एक बटे में दो बराबर में पाँच बटे में चार। अब इसको हम इधर ले आएंगे तो के और एक बटे में दो, अब इसको जब इधर लाएंगे तो प्लस में माइनस में हो जाएगा, तो पाँच बटे में चार माइनस का एक बटे में चार, तो इसको हम क्या करेंगे, घटा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए तो पाँच में से एक गया तो चार, तो चार बटे में चार और बराबर में ये वाला बचा हुआ है ना, तो बराबर हम यहाँ लगा के और के और एक बटा दो यहाँ लिख दे रहे हैं, ठीक, ये कट गया तो बचा एक। अब यहाँ पर ये वाला क्या कर रहा है, एक बटा दो के के साथ में गुणा करेगा, इधर आएगा तो भाग करेगा, तो एक के साथ में भाग करेगा, तो हम ऐसे लिख देंगे बराबर में के। अब इसको लिखने का सही तरीका क्या होता है, देखिए एक लिखेंगे ये वाला ऊपर वाला, अब इसको हम पलट के लिख देंगे गुणे में दो बटे में एक, इससे आपका ये कट जाएगा तो के बराबर आपका आएगा दो, तो इसमें आपका ए नंबर सही हो जाएगा, ठीक है ना।
अब इसके बाद से देखिए ये आपका त्रिभुज चैप्टर से है, कह रहा है कि दो सम दो त्रिभुज समरूप होते हैं। कब समरूप होते हैं? यदि इनके संगत कोण बराबर हो। हाँ, तो ये भी आपका होता है कि अगर कोई दो त्रिभुज है और उसके संगत कोण, जैसे कि ये आपका दो त्रिभुज है ये वाला, ठीक है, ये वाला कोण और इसका ये वाला कोण दोनों आपस में बराबर हैं तो ये आपका समरूप होगा, ठीक है। संगत कोण अगर बराबर है तो समरूप होगा। और उसके बाद से तथा इनकी संगत भुजाओं का अनुपात अगर बराबर हो तो भी आपका बराबर हो, ठीक है। मतलब कि ये वाली भुजा इसके बराबर हो, ये वाली भुजा इसके बराबर हो और ये मतलब तीनों बराबर होना चाहिए, ठीक है। और तीनों कोण अगर आपका क्या है बराबर है तो ये दोनों आपके समरूप होंगे, ठीक है। तो यदि इनके संगत कोण बराबर हो और इनके संगत भुजाएं अगर बराबर हो तो क्या हो जाएगा, ये दोनों त्रिभुज आपस में समरूप होंगे, ठीक है। तो उपयुक्त दोनों, ये सी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो अब इसके बाद से दसवां नंबर देखिए कि यदि समकोण त्रिभुज में कोण सी नब्बे डिग्री का है और ए सी बराबर में तीन और बी सी बराबर में चार, तो बिंदु सी से जाने वाली मध्यिका का माप। तो देखिए चलिए इसको बना लेते हैं। त्रिभुज ए बी सी में सी समकोण है तो एक त्रिभुज बनाते हैं समकोण जिसका एक ये वाला नब्बे डिग्री का है, ठीक है। तो कह रहा है सी नब्बे डिग्री का है, तो चलिए सी यहाँ कर देते हैं, ए यहाँ कर दिए, बी यहाँ कर दिए। तो इसमें क्या कह रहा है ए सी, तो ए सी आपका तीन है, तीन कर दिए, बी सी चार, तो बी सी आपका चार है, चार कर दिए, ठीक है। अब कह रहा है कि सी से मध्यिका, तो चलिए सी से हम इस पर ये मध्यिका डाल दिए, ठीक है। इसको हम कुछ भी मान लेते हैं, ओ मान लेते हैं। तो सबसे पहले तो पाइथागोरस प्रमेय से इसका ए बी का मान निकाल देते हैं, ठीक है। ए बी का ही आधा होगा ये वाला, मध्यिका कह रहा है ना, तो ये वाला आधा होगा। तो चलिए इसको करते हैं, यहाँ पर कर दे रहे हैं। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहते हैं, सबसे बड़ी वाली भुजा ए बी का स्क्वायर बराबर होता है ए सी और बी सी के स्क्वायर के, ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी के स्क्वायर, ये हमारा पाइथागोरस प्रमेय कहता है। ए बी का मान हमें बताना है तो ए बी का स्क्वायर लिख लेंगे, ए सी का मान कितना है तीन है तो नौ लिख देंगे, ठीक है। स्क्वायर है तो स्क्वायर कर देंगे तीन का, और बी सी का मान चार है तो स्क्वायर कर देंगे तो सोलह हो जाएगा, तो सोलह नौ पच्चीस। तो ए बी बराबर में ये वाला जब हम घात हटाएंगे तो इधर वाला आपका रूट में हो जाएगा, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस रूट में हो गया, पच्चीस जब रूट से बाहर निकलेगा तो ये पाँच के रूप में, तो इसका मान क्या आया, पाँच आया, ठीक है, इसका मान पाँच आया। ये वाला क्या होता है, मध्यिका है तो पाँच का आधा क्या होता है, ढाई, मतलब कि ढाई कहाँ पर है, ए नंबर, ये आपका सही हो गया, ठीक है। अब इसके बाद से देखिए ग्यारह नंबर कि दो समबाहु त्रिभुज होता है, ठीक है, दो समबाहु त्रिभुज तो देखिए समबाहु त्रिभुज क्या होता है, जिस त्रिभुज की तीनों भुजाएं आपस में एकदम से बराबर हो वो आपका होता है समबाहु, ठीक है। तो जब दो त्रिभुज समबाहु है मतलब कि दोनों एक जैसे ही तो दिखेंगे, चाहे जितना बड़ा हो, लेकिन दोनों का जो बनावट होगा, ठीक है, दोनों की जो आकृति होगी वो एक जैसी होगी। तो जब दो त्रिभुज की आकृति सेम हो, ठीक है, तो वो आपका समरूप ही होता है, ठीक। तो इसलिए आपका सर्वांगसम नहीं होगा, समरूप होगा। तो बी नंबर आपका सही हो जाएगा। तो ये हमेशा याद रखिएगा कि दो समबाहु त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ये जो क्वेश्चन था ये सभी सभी क्वेश्चन समाप्त हुए। तो चलिए मिलते हैं इसके पार्ट टू में, जिसमें हम लोग और भी क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और आज का ये वीडियो आप लोग कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा।